दोस्तों, स्वागत है आपका Insight knowledge की एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम दो काफी इंटरेस्टिंग खबरों के बारे में बात करने वाले हैं और ये दोनों ही खबर आत्मनिर्भर भारत को देखते हुए काफी अच्छी है। हमारी पहली खबर भारत के राजस्थान के बीकानेर में क्रूड ऑयल की संभावना से जुड़ी हुई है, जिस पर पूरी दुनिया की नजर टिक चुकी है, क्योंकि यह इस तरह की पहली खबर नहीं बल्कि पहले भी ऐसे बड़े तेल के भंडार होने की खबर सामने आ चुकी है, जिसमें भारत हर दिन लगातार research कर रहा है। वहीं पर हमारी आज की दूसरी खबर देश के अंदर डिफेंस के क्षेत्र में ड्रोन से जुड़े एक काफी बड़े डेवलपमेंट को लेकर है, जिसमें हमारी एक प्राइवेट कंपनी ने ऐसे ड्रोन का सफल परीक्षण किया है जिसके इस्तेमाल से हम दुश्मन के ऊपर पलक झपकते ही भारी भरकम हमला कर सकते हैं। और यह इस तरह के ड्रोन है जिनका इस्तेमाल हाल फिलहाल के युद्ध में बड़े पैमाने पर किया गया है। तो चलिए इन दोनों ही खबरों को डिटेल से समझते हैं। दरअसल दोस्तों, मीडिया में निकल कर आ रहे लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक राजस्थान के जिले बीकानेर के दो इलाके जिसमें नाल और सालासर शामिल है, यहाँ पर क्रूड ऑयल की संभावना काफी ज्यादा है। इसके लिए तीन वेल ड्रिलिंग प्रोजेक्ट की शुरुआत कर दी गई है। ओएनजीसी इन इलाकों में अपने इक्विपमेंट लेकर पहुंच चुकी है और यहाँ पर ऑयल वेल ड्रिल करके हमें काफी महत्वपूर्ण जानकारी का पता चलेगा, जैसे कि इन इलाकों में कितना क्रूड ऑयल मौजूद है, उसकी गहराई कितनी है और क्वालिटी कैसी है, जिसके बाद ही हम तय कर पाएंगे कि यहाँ पर किस स्केल का इन्वेस्टमेंट करना होगा जिससे हम इस संसाधन का सही इस्तेमाल कर सके। भारत को उम्मीद है कि बीकानेर में 25 मिलियन ton crude oil होने की संभावना है। साल 2020 से ही इस पूरे इलाके में 2D और 3D उपकरणों का इस्तेमाल करके जांच जारी है। भारत को इस बात की उम्मीद है कि हमें राजस्थान के बीकानेर नागौर बेसिन के 2000 वर्ग किलोमीटर के इलाके में क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के बड़े रिजर्व मिल सकते हैं, जो हमारी अर्थव्यवस्था में बड़ा योगदान देंगे। साथ ही बाहरी देशों से क्रूड ऑयल के इंपोर्ट पर हमारी निर्भरता भी कम होगी। यही वजह है कि नाल और सालासर में की जा रही खोज काफी महत्व रखती है। बता दें, क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस जैसे संसाधन की खोज हमें हाल फिलहाल में भारत को काफी सफलता हाथ लगी। मई 2023 में ओएनजीसी को मुंबई के पास हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के दो काफी बड़े रिजर्व मिले। इनमें से एक 100 किलोमीटर दूर तो दूसरा 30 किलोमीटर दूर था। बड़ी बात तो यह है कि ये दोनों ही रिजर्व एरिया के मामले में काफी बड़े हैं। एक रिजर्व 725 वर्ग किलोमीटर में फैला है, जबकि दूसरा 4600 वर्ग किलोमीटर में है, जिसकी वजह से ये हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण खोज बना। इसके अलावा राजस्थान, असम, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के बड़े रिजर्व होने की संभावना है, जिसके लिए भारत लगातार research एक्टिविटी को बढ़ावा दे रहा है। साथ ही हमारे समुद्री इलाकों में भी काफी बड़े फॉसिल फ्यूल के भंडार हो सकते हैं, जिन्हें निकालने के लिए कई बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं। इसके अलावा खनिज पदार्थों के मामले में भी भारत को हाल में काफी सफलता मिली, जिसमें जम्मू कश्मीर में मिले लिथियम रिजर्व शामिल है। ऐसे में ये बात कही जा सकती है कि भारत अब आखिरकार अपने देश में संसाधनों के खोज पर सही तरह से ध्यान दे रहा है। वहीं भारत के हाथ बड़े खजाने लग रहे हैं। बहरहाल बढ़ते हमारी दूसरी खबर की तरफ। ये खबर चेन्नई में शुरू हुए एक defence startup big bang boom solution की तरफ से कमिकेज ड्रोन की टेस्टिंग को लेकर है। इस डिफेंस स्टार्टअप ने Indian Army के साथ मिलकर एक ऐसा ड्रोन तैयार किया है जो हाथ से लॉन्च किया जा सकता है। इस ड्रोन का वजन एक किलोग्राम से भी कम होगा और विस्फोटक से लैस होने की वजह से इससे हम कई अलग अलग तरह के टारगेट को तबाह कर सकते हैं। इस तरह की टेक्नोलॉजी वाले ड्रोन दुनिया भर में अब प्रचलित होना शुरू हो चुके हैं। बिग बैंग बूम सॉल्यूशन को Indian Army की तरफ से जो समर्थन मिला उसकी तारीफ इस स्टार्टअप की तरफ से भी की गई। ये भारत की तरफ से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तरफ अपना समर्थन दिखाने का साफ तरीका है, जिससे हम देश के अंदर डिफेंस research और मैन्युफैक्चरिंग के वातावरण को मजबूत करना चाहते हैं। दोस्तों, बिग बैंग बूम सॉल्यूशन ने अपने कमिकेज ड्रोन के बारे में कोई खास जानकारी तो नहीं बताई, लेकिन ये बात कंफर्म कर दी गई है कि इस ड्रोन का परीक्षण सफल रहा और ये इस कंपनी के लिए काफी बड़ा मील का पत्थर है। बता दें, कमिकेज ड्रोन को सुसाइड ड्रोन भी कहा जाता है। ये इस तरह के ड्रोन होते हैं जिनके इस्तेमाल से हम दुश्मन को सीधे टारगेट कर सकते हैं। इन ड्रोन में कोई मिसाइल या हथियार नहीं लगा होता, बल्कि ये विस्फोटक के साथ खुद ही जाकर टारगेट से टकरा जाते हैं, जिसकी वजह से इन्हें सुसाइड ड्रोन कहा जाता है। एक किलोग्राम से कम वजन वाले ये ड्रोन आसानी से किसी इंडिविजुअल व्हीकल या बिल्डिंग जैसे टारगेट को तबाह करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसकी वजह से Indian Army इसके डेवलपमेंट को लेकर काफी इंटरेस्टेड है और इसका पूरा समर्थन कर रही है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, लेकिन भारत के Make in India प्रोजेक्ट के तहत जिस तरह से प्राइवेट कंपनी भारत की डिफेंस में अपना योगदान देना स्टार्ट कर चुकी है, ये भारत के लिए काफी बड़ी बात है। साथ ही इन प्राइवेट कंपनी के लिए और भारत के Make in India प्रोजेक्ट के लिए कमेंट बॉक्स में एक जय हिंद जरूर लिखिएगा। साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारी आने वाली डेली डिफेंस और World affairs से जुड़ी ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।